कोविड का लहर और कोविड की कहर किसी से नहीं छुपी है, जहां लोगों ने अपनी ज़िंदगी के कई अहम साल घर पर ही बिता दिए। वहीं एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां कोविड के डर से 10 साल के बेटे संग 3 साल तक घर में कैद रही एक महिला, पति को आने तक नहीं दिया घर। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं N27 News. गुरुग्राम में कोविड से खौफजदा मां ने बच्चे और खुद को तीन साल तक कमरे में कैद रखा। महिला के पति ने इस बारे में जिला प्रशासन को जानकारी दी। इसके बाद मंगलवार शाम जिला प्रशासन की टीमों ने दिमागी रूप से परेशान मां और उसके बेटे को रेस्क्यू कर लिया है। आपको बता दें, जब बच्चे की उम्र महज सात साल थी तभी से बच्चे और उसकी मां ने सूरज की किरण को नहीं देखा। अधिकारियों ने बच्चे और मां को दोनों को अस्पताल में भर्ती करा दिया है और तीन साल से कमरे में जमे कूड़े कचरे को देखकर अधिकारियों की आंखें दंग रह गई हैं। जब बच्चे की उम्र सात साल थी और तीन साल बाद वो दस साल का हो गया और उसकी तीन साल की ज़िंदगी कमरे के अंदर बंद भी थी। आपको बता दें, मामला गुरुग्राम के सेक्टर उनतीस पुलिस थाने की चक्रपुर चौकी इलाके का है। पुलिस का कहना है कि महिला के पति ने जानकारी दी कि उसकी पत्नी मानसिक तौर पर बीमार है। बताया जा रहा है कि कोरोना की पहली लहर में इस परिवार ने खुद को कमरे में कैद कर लिया था, लेकिन जब दूसरी लहर आने से पहले पति काम पर जाने के लिए बाहर निकला तो महिला ने पति की एंट्री तक को घर में बैन कर दिया। उसे डर था कि पति बाहर से कोरोना संक्रमित होकर ना आ जाए और उन्हें भी संक्रमित ना कर दे। इसके बाद महिला का पति बीते डेढ़ साल से चक्रपुर इलाके में किराए पे रह रहा था। सोचिए कितनी हैरान कर देने वाली बात है, जहां पर एक तरफ कोरोना खत्म होने की कगार पर है और यूं कहें खत्म हो गया है, वहीं पर एक पति को अपना घर होने के बावजूद डेढ़ साल तक अलग किराए पे रहना पड़ा क्योंकि उसकी बीवी इस कदर कोरोना से घबरा गई थी। और जब जबरदस्ती घर के अंदर घुसने की बात आई, जब पुलिस वालों ने ऐसा प्रयास किया तो मां ने अपने ही बेटे को मारने की धमकी दी। आपको बता दें कि पति या पत्नी की बिगड़ती हुई मानसिक स्थिति को देख समझ चुका था, इसलिए उसने चाइल्ड वेलफेयर टीम के साथ-साथ पुलिस को भी इत्तला किया और दोनों ही टीमें मासूम बच्चे का रेस्क्यू किया और साथ ही साथ मां को भी समझाया कि अब कोविड पूरी तरीके से ख़त्म हो गया है और अब उनको एक अस्पताल में भर्ती करवा दिया गया है, जहां पर उनके स्वास्थ्य से जुड़े काफ़ी टेस्ट किए जा रहे हैं और टेस्ट रिपोर्ट आने के बाद ही उनके स्वास्थ्य की पूरी तरीके से जानकारी लगेगी कि मानसिक तौर पर वो कितने बीमार हैं। तो आपने इस वीडियो में देखा कि कैसे एक महिला कोरोना के डर के कारण अपने बेटे को और खुद को तीन साल तक घर में बंद रखती है। आपको बता दें जिसमें उसने अपने पति को भी घर में आने की इजाज़त नहीं दी। कितनी भी बड़ी बीमारी हो लेकिन उसको अपने ऊपर इस कदर हावी नहीं होने देना चाहिए कि वो बीमारी चले जाए और उसके बाद भी उसके ज़ख्म हमारे दिल और मानसिक तौर पर पड़ जाएं। और ऐसी खबरों को देखने के लिए देखते रहें N27 News।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।